तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन हम करने वाले हैं वो है फॉर द कर्व. इस कर्व के लिए प्रूव दैट हमें कुछ चीज़ें प्रूव करनी है। तो सबसे पहला पॉइंट है द रेडियस ऑफ curvature, यानी कि वक्रता त्रिज्या रो की वैल्यू ये होगी, ये प्रूव करना है। दूसरा है the length of chord of curvature through pole, ध्रुव से गुजरने वाली वक्रता जीवा की लंबाई, ये प्रूव करनी है, ठीक है। और ये है the distance between the pole and centre of curvature, ध्रुव के और जो centre of curvature होता है वक्रता केंद्र, उसके बीच की दूरी भी निकालनी है। तो देखो हमें जो पोल से, ध्रुव से गुजरने वाली वक्रता जीवा है, chord of curvature through pole, वो फाइंड आउट करनी है। तो chord of curvature through pole का फॉर्मूला होता है टू रो साइन फाई, ठीक है। तो हमें अगर ये पॉइंट नहीं भी दिया होता कि radius of curvature find out करो, तो भी हमें रो निकालना तो पड़ता, क्योंकि यहाँ पे हमें रो की वैल्यू पुट करनी होती है टू रो साइन फाई। तो हमें एंगल फाई भी कैलकुलेट करना है, रो भी कैलकुलेट करना है, ठीक है। और वैसे हमसे पूछा भी गया radius of curvature find out करो, तो हम पहले फाई के हिसाब से सॉल्व करेंगे, फाई निकालते हैं। वैसे तो ये पोलर फॉर्म में है, तो अगर सिर्फ रेडियस ऑफ curvature पूछा होता तो हम रेडियस ऑफ curvature का पोलर फॉर्मूला लगा के इसे सॉल्व कर लेते, लेकिन अभी क्योंकि और भी चीज़ें पूछी हुई है इसलिए पहले हम साइन फाई के हिसाब से कैलकुलेट करेंगे, मतलब फाई कैलकुलेट करेंगे। तो सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो सोल्यूशन हमें पता है बहुत अच्छे से कि टेन फाई इक्वल होता है R d theta by d R, ठीक है। तो हमें फाई कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पे वैल्यू पुट करनी पड़ेगी d theta by d R की, और कर्व हमारा है आर की पावर एन इक्वल ए की power n cos n theta. तो यहाँ से हमें d R by d theta calculate करके यहाँ वैल्यू पुट करनी है, ठीक है। तो डिफ्रेंशिएट करते हैं एन आर की power n minus one d R by d theta, a power n तो कांस्टेंट है, कोस एन थीटा का होगा minus n sine n theta, ठीक है। तो हमें चाहिए r d theta by d R की वैल्यू, तो पहले अपन यहाँ से d theta by d R निकाल लेते हैं। तो d theta by d R आएगा, एन से एन दोनों तरफ कैंसिल हो रहे हैं, माइनस आर की power n minus one upon a की power n sine n theta, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और, मल्टीप्लिकेशन में आर चाहिए तो ऐसा करते हैं दोनों तरफ आर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो इस तरफ आ जाएगा माइनस आर की पावर एन ए की power n sine n theta, ठीक है।
तो आर की पावर एन की वैल्यू पुट कर लेते हैं यहाँ पे। आर की पावर एन है ए की power n cos n theta upon में ए की power n sine n theta. A की पावर एन से ए की पावर एन कैंसिल हो गया और इस तरफ ये बन गया हमारा टेन फाई। तो टेन फाई इक्वल ये आ रहा है माइनस का कोट एन थीटा, ठीक है। तो हम इसे लिख सकते हैं tan pi by two minus n theta, sorry pi by two plus, क्योंकि पाई बाई टू माइनस पे तो नेगेटिव साइन नहीं आएगा ना, तो tan pi by two plus n theta जो होता है वो माइनस का कोट एन थीटा होता है। तो यहाँ से फाई इक्वल आ गया pi by two plus n theta, तो ये आ गई हमारे पास फाई की वैल्यू। तो अब हमें phi equal pi by two plus n theta मिल चुका है। तो एक तो हम इसका यूज़ रेडियस ऑफ वो सॉरी वक्रता जीवा यानी कि chord of curvature find out करने में कर लेंगे। दूसरा हमें रो यानी कि radius of curvature find out करना है। तो अब हम रेडियस ऑफ curvature भी इस फाई को यूज़ करते हुए करेंगे। तो आ, हम P equals to R sine phi ये रिजल्ट यूज़ करेंगे, यानी कि पेडल फॉर्मूला यूज़ करेंगे। वैसे तो हमें कर्व जो है वो पोलर फॉर्म में दे रखा था तो पोलर फॉर्मूला से रो निकाल सकते थे, लेकिन क्योंकि हमें फाई चाहिए, हम फाई कैलकुलेट कर चुके हैं, तो अब ये तरीका इजी रहेगा सॉल्व करने का, इसलिए हम इस तरीके से इसे सॉल्व करेंगे। तो ये हमारे पास P equal R sine phi है, तो हम फाई की वैल्यू पुट करते हैं pi by two plus n theta, ठीक है। तो R sine pi by two plus n theta हो जाता है cos n theta P equal, लेकिन हमें पता है पेडल जो फॉर्म होती है, पेडल इक्वेशन, वो तो सिर्फ पी और आर का रिलेशन होता है, थीटा नहीं हो सकता उसके अंदर। तो क्योंकि कर्व हमारा है आर की पावर एन इक्वल ए की पावर एन कोस एन थीटा, तो अगर हम यहाँ से कोस एन थीटा की वैल्यू निकालते हैं तो वो आएगी आर की पावर एन अपॉन ए की पावर एन। तो हम ये वैल्यू यहाँ पुट करते हैं, तो ये बन जाएगा आर की power n plus one upon a की पावर एन पी इक्वल। तो अब ये रिलेशन पी और आर का रिलेशन है, तो ये पेडल इक्वेशन बन गई है, पदिक समीकरण बन गई है। तो हम यहाँ से rho radius of curvature find out कर सकते हैं। तो रेडियस ऑफ curvature का फॉर्मूला जो होता है वो होता है R D R upon D P. तो हमें D R upon D P की वैल्यू पुट करनी है। तो यहाँ से अगर हम D P by D R calculate करें तो ये बनेगा एन प्लस वन आर की पावर एन अपॉन ए की पावर एन, और यहाँ पे ये वैल्यू पुट कर दो। यहाँ D R by D P की वैल्यू पुट करनी है तो इसका उल्टा होगा ए की power n एन प्लस वन आर की पावर एन, यानी कि ये आ रहा है ए की power n upon n plus one r की पावर एन माइनस वन, ठीक है, रेडियस ऑफ curvature इक्वल। तो यही हमें कैलकुलेट करना था। देखो ये क्वेश्चन हमें पोलर फॉर्म में दिया हुआ था, लेकिन रेडियस ऑफ curvature हमने पेडल फॉर्म से फाइंड आउट करी है। ये ज़्यादा इजी था इसलिए हमने ऐसे कर दिया। अगर ऐसे ठीक नहीं लगता तो आप, अ, पोलर फॉर्मूला से भी कर सकते हो, लेकिन क्योंकि यहाँ पे हमें, अ, फाई तो निकालना ही पड़ेगा, क्योंकि कॉर्ड ऑफ curvature का फॉर्मूला बनता है रो साइन फाई। तो अब हम chord of curvature find out करते हैं। तो जो सेकंड पार्ट था वो था length of chord of curvature through pole, ध्रुव से गुजरने वाली वक्रता जीवा की लंबाई। तो इसका फॉर्मूला होता है टू रो साइन फाई। तो हम यहाँ पे वैल्यूज पुट करेंगे। टू रो हमने अभी अभी कैलकुलेट किया था, तो रो हमारे पास आया था ए की power n upon n plus one r की power n minus one. Sine phi की वैल्यू हम पुट करेंगे तो pi by two plus n theta, ठीक है। तो टू ए की power n, n plus one r की पावर एन माइनस वन, ये बन जाएगा कोस एन थीटा। अब क्योंकि हमें जो वैल्यू, अ, प्रूव करनी है उसमें थीटा नहीं आ रहा, तो हम कोस एन थीटा की वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पे। ए की power n, n plus one r की power n minus one, cos n theta की वैल्यू बनेगी आर की पावर एन अपॉन ए की पावर एन। तो यहाँ ए की पावर एन से ए की पावर एन कैंसिल हो गया, ये आर की पावर एन माइनस वन है तो ये पावर कैंसिल होके आर बचेगा। तो यार है two r upon n plus one, और यही हमें प्रूव करना था। अब जो थर्ड पॉइंट है उसमें हमसे पूछा गया है कि centre of curvature और पोल के बीच की डिस्टेंस फाइंड आउट करो। तो हम इसे थोड़ा सा फिगर से समझते हैं। ये तो हमारा पोल, ये सपोज हमारा कर्व है, ये इस पे हमने पी पॉइंट लिया, ये पी पॉइंट पे टेंजेंट और ये पी पॉइंट पे नॉर्मल। इस नॉर्मल पे यहाँ पे ये सपोज हमारा centre of curvature है, तो ये हो जाएगी रेडियस ऑफ curvature और ये आर रेडियस वेक्टर, ठीक है। तो हमें centre of curvature और पोल के बीच की, यानी कि ये वाली डिस्टेंस फाइंड आउट करनी है। ये हमारा ओ सी जो बन रहा है, क्योंकि हम पोल को ओ से डिनोट कर रहे हैं, centre of curvature को सी से डिनोट कर रहे हैं, तो हमें ओ सी डिस्टेंस फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो ये डिस्टेंस हमें ओ पी पता है रेडियस है, और सी पी हमें पता है रेडियस ऑफ curvature है, ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज़, ये एंगल भी हमें पता है, ये एंगल फाई होता है, तो ये जो बीच वाला एंगल है ये वाला, ये बनेगा Pi by two minus phi. यहाँ अगर हम फाई की वैल्यू रख दें, क्योंकि हमने फाई कैलकुलेट किया था ना, तो वो बनेगा माइनस का पाई बाई टू और माइनस का एन थीटा, तो ये आ जाएगा माइनस एन थीटा। तो ये pi by two minus phi यानी कि ये वाला जो एंगल है ये आ रहा है माइनस का एन थीटा। तो हमें ओ सी डिस्टेंस फाइंड आउट करनी है। ये डिस्टेंस हमारे पास है, ये भी है और ये बीच वाला एंगल भी है हमें, ठीक है, पता। तो लेंथ या फिर distance, distance between pole and centre of curvature यानी कि ओ सी, ये हमें कैलकुलेट करनी है। तो ओ सी इक्वल, देखो आ, हमें इस तरह से देखिए, अगर हम इसे, ये सी पॉइंट है, ये ओ पॉइंट है, ये पी पॉइंट है, ये एंगल हमें पता है, ये माइनस का एन थीटा है, ये वाली डिस्टेंस रो है और ये वाली डिस्टेंस are है। तो जो कोस का कोसाइन फॉर्मूला होता है उससे ओ सी स्क्वायर इक्वल बनेगा O P square plus C P square minus two O P C P cos minus n theta. तो ये वैल्यूज रख देते हैं ओ पी यानी कि आर का स्क्वायर, सी पी यानी कि रो का square minus two R rho cos minus theta cos theta ही होता है तो कोस एन थीटा, ठीक है। तो जो रिजल्ट प्रूव करना है ना, एक बार वो लिख लेते हैं। तो हमें ओ सी इक्वल प्रूव करना है ए की power two n plus n square minus one r की power two n power half upon n plus one r की पावर एन माइनस वन। तो ये जो प्रूव करना है ना, इसमें कहीं पे भी ना तो थीटा आ रहा है और ना ही रो आ रहा है, यानी हमें सारा कुछ आर की फॉर्म में चेंज करना है। तो हम रो की भी यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे और आर थीटा की भी वैल्यू पुट करेंगे, कोस एन थीटा की भी। तो देखो ये r square plus rho, rho की वैल्यू थी ए की power n upon n plus one r की पावर एन माइनस वन, इसका square minus two r a की power n n plus one r की पावर एन माइनस वन और कोस एन थीटा की वैल्यू, कर्व हमारा आर की पावर एन इक्वल ए की पावर आर की power two n equal a की power two n cos n theta था, तो वहाँ से इसकी वैल्यू आएगी आर की पावर एन अपॉन ए की power n cos n theta equal, ठीक है। तो अब इसे सिंप्लीफाई करते हैं।
आर का स्क्वायर ये बन रहा है ए की power two n upon n plus one का स्क्वायर are की पावर एन माइनस वन का स्क्वायर। ठीक है, ये मैं एज इट इज़ लिख रही हूँ क्योंकि ये हमें एज इट इज़ चाहिए। या इसका स्क्वायर है, यहाँ पे नहीं है तो ये इधर ओ सी स्क्वायर है ना, तो इसका जब स्क्वायर हटाएंगे तो इसका भी स्क्वायर हट जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ए की पावर एन से ए की पावर एन कैंसिल हो गया। ठीक है, ये देखो इसको एज इट इज़ रहने देते हैं क्योंकि हमें ये एलसीएम लेना है। तो माइनस टू आर की पावर एन प्लस वन आ रहा है अपॉन में एन प्लस वन आर की पावर एन माइनस वन। मैंने कैंसिल नहीं किया क्योंकि हमें ये एलसीएम लेना है, तो अभी हम ये एलसीएम ले लेते हैं। एन प्लस वन का स्क्वायर आर की पावर एन माइनस वन का स्क्वायर। ठीक है, तो इधर आएगा ये आर स्क्वायर के साथ एन प्लस वन का स्क्वायर और अभी मल्टीप्लाई करके लिख देते हैं तो एन आर की पावर हो जाएगी टू एन माइनस टू। ठीक है, प्लस ए की पावर टू एन माइनस यहाँ पे टू आर की पावर एन प्लस वन के साथ आएगा एन प्लस वन आर की पावर एन माइनस वन। ठीक है, अब इसे सिंप्लीफाई करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास आर की पावर टू एन के साथ एन स्क्वायर माइनस वन आ रहा है, ये आर स्क्वायर और ये आर की power two n minus two है, तो ये आर की पावर टू एन बचेगा, इसके साथ आ रहा है n square plus two n minus one. इसका मैंने होल स्क्वायर जो है वो ओपन करके लिख दिया, प्लस ए की पावर टू एन, ये तो हमें एज इट इज़ चाहिए, ए की पावर टू एन। इसको देख लेते हैं क्या बनता है, आर की पावर एन प्लस वन और आर की पावर एन माइनस वन, तो ये आर की पावर टू एन बनेगा, माइनस टू आर की पावर टू एन और इसके साथ में आ रहा है एन प्लस वन अपॉन में एन प्लस वन का स्क्वायर आर की पावर एन माइनस वन का स्क्वायर। ठीक है, ये है ओ सी स्क्वायर की वैल्यू। तो ओ सी इक्वल क्या होगा, आर की पावर टू एन। देखो ये वाली टर्म और ये वाली टर्म में हम आर की पावर टू एन कॉमन ले रहे हैं, तो n square plus two n minus one और यहाँ पे बचेगा माइनस का टू एन और माइनस का टू, सॉरी ये प्लस वन था है ना, क्योंकि हमने एन प्लस वन का स्क्वायर ओपन किया था, तो ये वाला प्लस वन होगा। ठीक है, प्लस ए की पावर टू एन अपोन में इसकी पावर तो हाफ आ जाएगी और अपोन में आ जाएगा एन प्लस वन आर की पावर एन माइनस वन। तो यहाँ देखो ये टू एन से टू एन कैंसिल हो गया, ये प्लस का वन माइनस का टू तो माइनस का वन आ जाएगा। तो इसको मैं पहले लिख देती हूँ, ए की power two n, sorry plus n square minus one के साथ आ रहा है आर की power two n power half upon n plus one r की power n minus one O C की वैल्यू और यही हमें प्रूव करनी थी। centre of curvature से पोल की, ध्रुव की दूरी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है if C x and C y be the chords of curvature parallel to the axis at any point of the catenary prove that हमें ये रिलेशन प्रूव करना है। देखो, ये तो हमारा कर्व है और हमें ये दे रखा है कि सी एक्स जो है ना, वो है chord of curvature parallel to x axis x अक्ष के समांतर वक्रता जीवा और सी वाई है chord of curvature parallel to y axis y अक्ष के समांतर वक्रता जीवा, ठीक है? और हमें फिर ये एक रिलेशन है four c square c x का स्क्वायर सी वाई का स्क्वायर ये प्रूव करना है, ठीक है? तो हमें इन शॉर्ट सी एक्स और सी वाई कैलकुलेट करने हैं। तो solution chord of curvature parallel to x axis हमें दे रखी है सी एक्स और ये होती है two rho sine psi formula से हमें पता है, ठीक है? Chord of curvature parallel to y axis y अक्ष के समांतर जो वक्रता जीवा है वो सी why they रखी है और ये होती है टू रो कोस साई फॉर्मूला से। तो सी एक्स और सी वाई कैलकुलेट करने के लिए हमें रो चाहिए साइन साई और कोस साई की वैल्यू चाहिए, ठीक है? तो साई कैलकुलेट हमें करना है तो वैसे तो हमें एक रिलेशन पता है टेन साई इक्वल होता है d y by d x. तो हम देखते हैं कि इस रिलेशन से साई की वैल्यू कैलकुलेट होती है क्या। तो देखो कर्व है y is equals to c cos hyperbolic x upon c. तो यहाँ से d y by d x आएगा, कोस हाइपरबोलिक का डिफ्रेंशिएशन होता है sine hyperbolic x upon c और साथ में वन अपॉन सी, ठीक है। तो यहाँ से d y by d x जो आ रहा है ना, वो आ रहा है sine hyperbolic x upon c. तो अगर हम इसे टेन साई भी लिख भी देंगे तो भी कुछ कंपैरिजन होगी। अगर यहाँ टेन का फंक्शन बनता ना तो साई की वैल्यू आती, तो सीधे सीधे तो साई हमारे पास नहीं आ रहा, ठीक है। तो सीधे सीधे नहीं आ रहा तो हमें साइन साई और कोस साई के जो फॉर्मूलाज होते हैं वहाँ से कैलकुलेट करना पड़ेगा। और दूसरी चीज़ हमें रो भी निकालना है, तो रो के लिए d y by d x तो निकाल ही लिया हमने, और d two y by d x two भी निकाल लेते हैं क्योंकि कर्व हमारा एक्स और वाई में है तो कार्टेशियन फॉर्मूला लगाएंगे। तो एक काम और करते हैं, यहाँ से d two y by d x two भी निकाल लेते हैं। तो साइन हाइपरबोलिक का होता है cos hyperbolic x upon c और वन अपॉन सी। देखो हाइपरबोलिक फंक्शन में जब डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो माइनस साइन नहीं आता, बाकी जैसे साइन और कोस का होता है सिंपल साइन साइन का कोस और कोस का साइन लेकिन normal sine function sorry cos function का माइनस साइन होता है ना, लेकिन हाइपरबोलिक में माइनस साइन नहीं आता। तो ये d two y by d x two आ गया तो रो इक्वल होता है one plus d y by d x का square power three by two upon d two y by d x two. Values put कर देते हैं। One plus sine hyperbolic square x upon c power three by two upon one by c cos hyperbolic x upon c. ठीक है? अच्छा हाइपरबोलिक फ़ंक्शन में जो रिलेशन है ना, वो ये होता है cos hyperbolic square x minus sine hyperbolic square x equal one. ठीक है? तो यहाँ से साइन को अगर उधर लेके जाएँगे तो one plus sine hyperbolic square जो है ना, वो कोस हाइपरबोलिक स्क्वायर बनता है। तो ये जो one plus sine hyperbolic square है, ये cos hyperbolic square x upon c बन जाएगा। तो रो इक्वल ये सी ऊपर चला जाएगा c one plus sine hyperbolic square cos hyperbolic square बनेगा स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू तो ये बन जाएगा cos hyperbolic cube x upon c upon cos hyperbolic x upon c. तो ये कैंसिल होके आ रहा है cos hyperbolic square x upon c. Sorry, ये हमारे पास रो की वैल्यू आ रही है। ठीक है, रो तो कैलकुलेट कर लिया हमने, अब साइन साई और कोस साई कैलकुलेट करना है। तो देखो साइन साई इक्वल होता है d y by d s, ठीक है, और d s upon d y calculate करने का तरीका होता है one plus d x upon d y का होल स्क्वायर। ये जो हमने फ़र्स्ट टॉपिक पढ़ा था derivative of length of an arc, उसमें पढ़ा था d s upon d y equal. तो d x upon d y की वैल्यू हम d y by d x calculate कर चुके हैं ना, d y by d x हमारा आया था, देखो sine hyperbolic x upon c, तो d x upon d y one upon sine hyperbolic हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू पुट कर लेते हैं हम यहाँ पे। तो one upon sine hyperbolic square x upon c, ठीक है, इसे एलसीएम लेंगे तो वन प्लस साइन हाइपरबोलिक वो कोस हाइपरबोलिक हो जाएगा, तो ये आएगा हमारे पास cos hyperbolic x upon c upon sine hyperbolic x upon c. ये d s upon d y की वैल्यू है, तो d y by d s उल्टा हो जाएगा, ये हो जाएगा sine hyperbolic x upon c upon cos hyperbolic x upon c. ये आ गई साइन साई की वैल्यू, ठीक है। तो साइन साई की वैल्यू आ गई हमारे पास, रो भी आ चुका है, तो सी एक्स इक्वल था टू रो sine psi. तो यहाँ वैल्यू पुट कर लेते हैं। टू रो हमारे पास है c cos hyperbolic square x upon c और ये है sine hyperbolic x upon c upon cos hyperbolic x upon c. ये पावर कैंसिल हो गई तो ये हमारे पास आ रहा है two c cos hyperbolic x upon c और sine hyperbolic x upon c. ये आ रही है सी एक्स की वैल्यू, ठीक है। अभी सी वाई कैलकुलेट करने के लिए हमें कोस साई चाहिए और कोस साई बराबर होता है d x upon d s. तो कोस साई इक्वल है d x upon d s, ठीक है, और d s upon d x equal होता है under root one plus d y by d x का होल स्क्वायर। तो ये आ रहा है वन प्लस, ये था हमारा sine hyperbolic square x upon c, one plus sine hyperbolic square cos hyperbolic square, तो ये आ रहा है cos hyperbolic x upon c. तो ये यहाँ पे वैल्यू जब पुट करेंगे तो ये हो जाएगी one upon cos hyperbolic x upon c. तो सी वाई इक्वल होता है two rho cos psi. Two rho की वैल्यू थी c cos hyperbolic square x upon c और कोस साई आ रहा है one upon cos hyperbolic x upon c. तो यहाँ से ये कैंसिल हो गया, तो ये आ गया हमारे पास two c cos hyperbolic x upon c, ठीक है। तो सी एक्स और सी वाई की वैल्यूज़ आ गई। अब हमें जो रिलेशन प्रूव करना था उसको देखते हैं और उसके हिसाब से वैल्यूज़ पुट करते हैं। तो जो रिलेशन प्रूव करना है ना वो है, जो प्रूव करना है वो है four c square c x का स्क्वायर प्लस सी वाई का स्क्वायर इक्वल सी वाई की पावर फोर, ठीक है। तो हम ऐसा करते हैं सी एक्स का square plus c y square निकालते हैं, c x square plus c y square. तो सी एक्स हमारा आया था two c cos hyperbolic x upon c sine hyperbolic x upon c, तो ये बन जाएगा four c square cos hyperbolic square x upon c sine hyperbolic square x upon c plus c y का स्क्वायर, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आएगा four c square cos hyperbolic square x upon c. यहाँ पे four c square sorry cos hyperbolic square x upon c आ रहा है कॉमन, तो बचेगा क्या sine hyperbolic square x upon c plus one. और ये हमें C square cos hyperbolic square x upon c, ये हमें पता है, ये होता है cos hyperbolic square x upon c. तो ये आ गया four c square cos hyperbolic square, sorry power four x upon c. Sorry ये विजिबल नहीं था, आ, मैं रिपीट करती हूँ। सी एक्स का स्क्वायर प्लस सी वाई का स्क्वायर हम कैलकुलेट कर रहे थे, तो सी एक्स की वैल्यू पुट की हमने, प्लस सी वाई की भी वैल्यू पुट करी। अब इन दोनों में four c square cos hyperbolic square x upon c common आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बचेगा sine hyperbolic square x upon c, यहाँ पे बचेगा प्लस का वन, ठीक है। तो four c square cos hyperbolic square x upon c, ये तो एज इट इज़, ये भी बन जाएगा cos hyperbolic square x upon c. तो ये हो गया four c square cos hyperbolic की power four x upon c, ठीक है। अच्छा, जो प्रूव करना है ना उसमें इसके साथ मल्टीप्लिकेशन में फोर सी स्क्वायर भी है, तो हम ऐसा करते हैं फोर सी स्क्वायर दोनों तरफ मल्टीप्लाई करते हैं, तो सी एक्स का स्क्वायर सी वाई का स्क्वायर इक्वल, देखो यहाँ पे फोर सी स्क्वायर ऑलरेडी है और फोर सी स्क्वायर से करेंगे मल्टीप्लाई, तो ऐसा करते हैं ये बन जाएगा सिक्सटीन सी की power four cos hyperbolic power four x upon c, ठीक है। अब जो प्रूव करना है ना उसमें सी वाई की पावर फोर बननी चाहिए, तो सिक्सटीन को अपन अपन two raise to power four लिख सकते हैं ना, तो ये two c cos hyperbolic x upon c की पावर फोर बन रहा है, ठीक है। और ये हमारी सी वाई की वैल्यू थी, तो ये आ गया सी वाई की पावर फोर। हेंस हमारे पास रिजल्ट आ गया four c square c x का स्क्वायर प्लस सी वाई का स्क्वायर इक्वल सी वाई की पावर फोर, और यही हमें प्रूव करना था। तो ये क्वेश्चंस आई होप आपको समझ आए हों। अगले वीडियो में हम ओरिजिन पे radius of curvature find out करेंगे और फिर ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.